आक्टूबर महीने में किसे मिलेगा मा लक्ष्मी का आशरवात? इन चार राश्वी वालों का भाग्योदय करेंगी बाता? अब आक्टूबर महीने की शुरवात होने जा रही है। ये अंग्रेजी कैलेंडर का दस्वा महीना होता है। आक्टूबर महा कुछ लोगों के लिए बहुत ही शुब और शांदार रहने वाला होगा। इस महीने में कई लोगों का भाग्योदय होने की प्रबल संभावनाए कारियों में सफलताएं हासल होंगी जो कारे पिछले कई महीनों से रुके हुए थे वो अब इस महीने में गती पकड़ेंगे। जो जातक बिजनेस से जुड़े हुए हैं उनके लिए ये महीना शांदार मुनाफ़ा दिलाएगा। वैदिक जोतिश शास्त्र के नुसार ऑक जादा नियंतरन करने की आवशक्ता रहेगी। इस तोरान आपकी बात से बात बनेगी और आपकी बात से बात बिगड़ेगी। ये समय परिक्षा प्रतियोगिता की तयारी में जुटे छात्रों के लिए शुब साबित होगा। यदि किसी कारणवश सेहत खराब चल रही तो उसमें सुधार होगा। करियर कारुबार में कुछ एक अर्चनों के बाद आपको मनचाही सफलता मिलेगी। कारुशेतर में दूसरों से उलजने की बजाए लोगों के साथ मिलकर चलना उचित रहेगा। ऐसी स्थिती महीने के तीसरे सबता तक बनी रहेगी। करक के जरिये उन सभी अर्चनों को दूर करने में काम्याब होंगे जो आपकी प्रगती में आड़े आ रही थी। स्वाजनों के साथ गलत फहमिया दूर होंगी। ये समय परिक्षा प्रतियोगिता की तैयारियों में जुटे चात्रों के लिए भी शुब साबित होगा। इस के चलते धन उधार लेने की नौबत आ सकती है। महा के तीसरे सबताह में कारक्षेत्र में अपना काम किसी दूसरे के भरों से छोड़ने की भूल ना करें और नहीं किसी की छोटी मोटी बात पर उलजने की भूल करें। ये समय आपकी सेहत की द्रश्टी से अच्छा नहीं मौसमी बीमारी के चलते आपको शारेरिक एवंग मानसिक समस्याओं से पड़ित होना पड़ सकता है। इस तोरान अपनी दिंचर्यों और खानपान को सही रखें। माहा के दूसरे सपता हमें करियर और कारोबार के लिए लंबी अथ्वा छोटी दूरी की यात्रा करनी पड़ सकती है। इस तोरान आपके सोचे हुए काम समय पर पूरे होंगे, जिससे आपके भीतर अलग ये आतनों विश्वास बना रहेगा। विवसाई से जुड़े लोगों का बाजार में फसाध धन और प्रत्याशित रूप से अचानक निकल आएगा। किसी योशना के लिए पूरों में किया गया निवेश बड़े लाफ का कारण बनेगा। इस तोरान आपके परिजनों का पूरा सा योग मिलेगा, आपके संचित धन में व्रध्धी होगी। यदि आप लंबे समय से रोजी रोजगार के लिए भटक रहे थे, तो आपको बहतर अवसर प्राप्त होंगे। प्रयास करने पर आपको मन मुताबिक सफलता मिल सकती है। माह के मध्ध में आपके घर में धार्मिक या मांगलिक कारे संपन होंगे। अविवाहित लोगों का विवाहताय हो सकता है, जससे घर में खुश्यों का माहौल बना रहेगा। माह के उत्तरार्ध में आपके स्वभाव में उगरता देखने को मिल सकती है। इस तोरान किसी के साथ बादचीत में गलत शब्दों के प्रयोग करने से बचे। यदि आप अपने कारक्षेतर में बदलाब की सोच रहें तो ऐसा करने से पहले खुब चिंतन मंतन कर लें और स्वजनों की सलाह भी ले लें। क्योंकि जल्दबासी में लिया गया निर्णे आपके लिए जी का जंजाल साबित हो सकता है। महा के उत्तरार्ध में आपकी सेहत भी आपके प्रगती में बाधक बन सकती है। धर्म कताएं के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमें फॉलो ज़रूर करें। धन्यवाद।